नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce exam paper में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे AIRFORCE Y GROUP के लिए रागा के PRACTICE SET। और दोस्तों यहाँ पर आपके लिए पहला PRACTICE SET है, इसी तरीके से आपको आगे भी PRACTICE SET मिलते रहेंगे। तो प्रश्न नंबर 21 से यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। आप लोग कॉपी किताब को निकाल कर बैठ जाएगा, ठीक है, कॉपी कलम को ले लीजिएगा और शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर 21 से। तो देखिएगा 21 नंबर आपके लिए जो लिखा हुआ है, यदि तीन संख्याएँ दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हों और उनके योग का दो गुना सौ हो तो तीनों में सबसे बड़ी संख्या का वर्ग क्या होगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर इस सवाल को सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे आइए समझते हैं। सबसे पहले आपको बताया गया है कि तीन संख्याएँ हैं जिनका अनुपात आपको दे रखा है दो अनुपात तीन अनुपात पाँच। तो यहाँ पर दोस्तों आपको संख्याओं का अनुपात दे रखा है। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर एक काम कर सकते हैं, आप लोग इनको ले सकते हैं। संख्या नंबर एक दो एक्स आपकी हो जाएगी, दूसरी आपकी हो जाएगी तीन एक्स और तीसरी आपकी हो जाएगी पाँच एक्स। पहली बात मैंने क्या किया, इन संख्याओं को दो एक्स तीन एक्स पाँच एक्स मान लिया। आपसे सवाल करा है कि उनके योग का दो गुना सौ है, इनके योग का दो गुना। अब दोस्तों क्या करेंगे, हम इन सभी को जोड़ लेंगे। अगर हम इन सभी को जोड़ें कितना आपका आएगा देखिएगा, दो और तीन पाँच, पाँच दस आपका हो गया दस एक्स। और सवाल में आपसे कहा गया है कि इनके योग का दो गुना सौ है, योग का दो गुना का मतलब योग का डबल कर दीजिएगा और कितना ये आपका है सौ। आपसे सवाल ये कह रहा है। अब आप लोग इसको हल करेंगे तो आपका जीरो से आपका जीरो कैंसिल होगा, एक्स बराबर आप करेंगे आपका आएगा दस बटा में आपका आएगा दो और जिससे आपका निकल के आएगा पाँच। तो यहाँ से आपने एक्स का मान निकाल दिया, आपका आ गया पाँच। आपसे कहा गया है कि तीनों में सबसे बड़ी संख्या का वर्ग क्या होगा। तीनों में सबसे बड़ी संख्या का वर्ग, देखिए सबसे बड़ी संख्या की बात करेंगे तो आपकी संख्या कितनी है पाँच एक्स। सबसे बड़ी संख्या कितनी है पाँच एक्स, तो पाँच और एक्स, ठीक है, कितना पाँच एक्स। तो पाँच एक्स का मतलब क्या हुआ, पाँच गुणा में एक्स का मान रखेंगे पाँच, कितना आपका हो जाएगा पच्चीस। ये आपकी संख्या आ गई। और अब आपको क्या बताना है, अब आपको बताना है बड़ी संख्या का वर्ग। तो वर्ग करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, हम लोग यहाँ पर पच्चीस का कर देंगे वर्ग, कितना होगा छः सौ पच्चीस। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर सवाल को सॉल्व कर देंगे और आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप सभी लोगों के ये बात समझ में आ गई होगी। छः सौ पच्चीस इसका आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों का अगर ये सवाल सही निकला है तो आप लोग अपनी कॉपी में नंबर डालिएगा और एक तरफ से टिक लगाते आइए कौन सा आपका सवाल सही गया है, कौन सा आपका सवाल गलत गया है। और उसके बाद आप लोग वीडियो के लास्ट में आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपका स्कोर कितना रहा है।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए आ चुका है प्रश्न नंबर दूसरा। अब दो नंबर सवाल को देखिएगा, ठीक है। बाईस नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, छः साल पहले दो व्यक्तित्व पी और क्यू की आयु का अनुपात तीन अनुपात दो था, चार साल बाद उनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात सात हो जाएगा, पी की आयु कितनी है। सवाल को आपने पढ़ लिया है, अब चलिए यहाँ पर सवाल को लगा के देखते हैं, ठीक है। दो साल पहले दो व्यक्ति हैं, पी और क्यू की आयु की बात की गई यहाँ पर, ठीक है। देखिए पहले की गई पी और क्यू के बारे में बात की गई है और आपसे कहा गया है कि छः साल पहले और फिर कहा गया चार साल बाद। तो इसका मतलब मैं यहाँ पर मान रहा हूँ कि आपका जो वर्तमान स्थिति होगी ना, वर्तमान वाले वर्तमान वाले स्थिति में आता हूँ बीच में, और आपसे सवाल जो कह रहा है उसको मैं यहाँ पर देख रहा हूँ। सवाल कह रहा है कि छः साल पहले का अनुपात तीन अनुपात दो, तो अगर वर्तमान से छः साल पहले चले आएँ तो इसका अनुपात था तीन अनुपात दो, और अगर आज के मतलब वर्तमान के चार साल बाद की बात करें यहाँ पर, तो इसका दोस्तों आपका अनुपात कितना बनेगा, तो आपका अनुपात बन जाएगा आठ अनुपात सात, ठीक है। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले देखना है, देखिए दोस्तों जब भी आपका इस टाइप का सवाल होगा तो आप सभी लोगों को सबसे पहले इसके बीच का डिफरेंस निकाल लेना है, मतलब किसका किसका। जैसे दोस्तों आपको यहाँ पर तीन दिख रहा है, यहाँ पर आपको आठ दिख रहा है, तो आपको इन दोनों का निकालना है अंतर, कितना आपका आएगा, आपका अंतर है पाँच। इसी तरीके दोस्तों आप आगे देखेंगे दो और सात का अंतर यहाँ पर भी आपका पाँच आ गया, तो यहाँ पर आपका ये बिल्कुल सही है, ठीक है। आपको इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। आपका यहाँ पर अंतर निकल के आया है पाँच, तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका अंतर है ना, ये अंतर पाँच, तो इस पाँच की वैल्यू आपको रखी है कितनी, अब देखिए कितनी रखी है, तो जितना इसका अंतर हो ये वाला देखिए इनमें डिफरेंस कितने का है, मतलब वर्तमान से छः साल पहले और वर्तमान के चार साल बाद, तो अगर इन दोनों को मिलाकर देखेंगे तो कुछ बच्चे यहाँ पर माइनस का दो कर देंगे, लेकिन नहीं, सोचिएगा वर्तमान से छः साल पहले की बात की गई और वर्तमान के चार साल बाद की बात की गई, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा ना दोस्तों कितना आपका हो जाएगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपका हो जाएगा दस, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का आपका डिफरेंस कितना हो गया है, दस वर्ष, कितना, दस वर्ष। अगर पाँच की वैल्यू दस वर्ष दोस्तों यहाँ पर आपकी आ गई है, तो इसका मतलब यहाँ पर एक की वैल्यू आपकी आ जाएगी दो वर्ष। आपको निकालनी पी की आयु कितनी है, मतलब पी की वर्तमान आयु आपको निकालनी है, तो आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले तो आप तीन की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। देखिए एक की वैल्यू दो, तो तीन की वैल्यू कितनी आ गई, छः वर्ष। तो यहाँ पर दोस्तों आपने तीन की निकाली छः वर्ष, तो इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि यहाँ पर जो आपका तीन है ना, यहाँ पर आपका आएगा छः वर्ष। लेकिन ये जो तीन वाला है ये छः वर्ष पहले की आयु आपको दे रखी है, ठीक है। ये जो आपका जो यहाँ पर तीन है ना, ये छः वर्ष पहले की आयु है, तो आपको चाहिए वर्तमान आयु, तो वर्तमान के लिए छः वर्ष बाद आएंगे ना, तो इसका मतलब छः वर्ष पहले छः थी और अब छः वर्ष मतलब वर्तमान में अगर देखेंगे तो छः वर्ष पहले की छः है, तो वर्तमान के लिए आप लोग छः इसमें और जोड़ेंगे तो बारह वर्ष दोस्तों आपका जो यहाँ पर निकल के आएगा वो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी वाला बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बारह वर्ष आपका निकल के यहाँ पर आ जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग इसको एक्स मान के भी लगा सकते हैं, आपकी इच्छा है, ठीक है, आप चाहें वैसे भी आप लगा सकते हैं। तो ये बात भी आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पर। आगे चलते हैं हम लोग इसके बाद अगले प्रश्न पर।
यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये सवाल आपके लिए आ चुका है, आपको इसको हल करना है। तो देखिए ये तो सवाल आपके लिए सिंपल है, आप इसको आसान तरीके से कर सकते हैं बिल्कुल। सबसे पहले आप क्या करेंगे, देखिए बोर्ड मास का नियम क्या होता है कि सबसे पहले आपको ब्रैकेट को हल करना पड़ता है और उसके बाद आपको उसके आगे पीछे जो कुछ होगा ठीक उसको हल करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर B O D M S, B O D M A S, bracket के अंदर जाने के बाद आप क्या करेंगे, तो इसके अंतर्गत पहले आप क्या करेंगे, जोड़ेंगे या गुणा करेंगे। तो पहले मल्टीप्लाई, ठीक है, एम से मतलब मल्टीप्लाई मतलब गुणा, तो पहले गुणा क्या आता है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आप जाएंगे तो देखिए पचास प्लस और बीस पंचे आपका हुआ सौ और आपका एक बाद लगेगा पॉइंट, तो आपका कितना यहाँ बन जाएगा, आपका बन जाएगा दस पॉइंट जीरो और भाग लगा आपका है जीरो पॉइंट सात। यहाँ पर आपका पचास दस कितना होगा साठ और आपका हो जाएगा भाग लगा है पॉइंट सात से, इसका मतलब आपका हो जाएगा साठ बटा में आपका हो जाएगा पॉइंट सात। इतना सा आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। पॉइंट को आप हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, अब आप सात से काटेंगे, सात एक सात, देखिएगा सात अट्ठे छप्पन, कितना बचा चार, चालीस हो गया ना, सतपत पैंतीस कितना बचा पाँच, लगाया पॉइंट बढ़ाया जीरो हो गया पचास, सात सत्ते उनचास। अब आप लोग यहाँ पर देखिएगा आपको सिर्फ इस वाले ऑप्शन में आपको दिख रहा है सी वाले में, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल ही करेक्ट आंसर बन जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद हम लोग अगला सवाल आपके लिए है सवाल नंबर चौबीस। पंद्रह मीटर और बीस मीटर के दो खंभे ज़मीन पर सीधे खड़े हैं, उनके बीच की दूरी बारह मीटर है, तो उनके सबसे ऊपरी छोरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए पंद्रह मीटर और बीस मीटर के दो खंभे ज़मीन पर सीधे खड़े हैं। इस तरीके से एक खंभा मान लीजिए पंद्रह मीटर का आपने मान लिया और ये खंभा ये खड़ा कर लिया बीस मीटर का, ये ज़मीन पर सीधे खड़े हैं, ठीक है। उनके बीच की दूरी बारह मीटर, ये दूरी आपकी होगी बारह मीटर, ठीक है। ये वाली दूरी आपकी कितनी होगी, ये होगी बारह मीटर। आपसे सवाल करा है कि उनके सबसे ऊपरी छोर छोरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब इसकी निकालिए आपको दूरी। अगर आप इस तरीके से इसको कर दें तो ये वाला तो आपका पंद्रह हो जाएगा ना, ये पंद्रह है तो आपका पंद्रह होगा और इसका पाँच जो आपका है वो आपका पाँच ही हो जाएगा, तो आपका टोटल बीस हो गया ना, तो ऊपर आपका पाँच हो गया। और नीचे वाले अगर ये बारह आपकी है तो आपकी ये वाला बारह हो गया, ठीक है, तो ये बारह हो गया। अब दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा है कि जो आपका ये बन रहा है ना, आपका ये बन रहा है एक समकोण त्रिभुज। और समकोण त्रिभुज में अगर आपने पाइथागोरस त्रिक को पढ़ रखा है तो आपको पता होगा कि तीन चार पाँच की एक त्रिक होती है, एक होती है छः आठ दस, एक होती है बारह तेरह और पाँच, ये भी होती है, ठीक है। इसी को दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आपकी वाली हो जाएगी तेरह, ठीक है। आप चाहें तो इसको पाइथागोरस प्रमेय से इसको सॉल्व भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको पता है तो आप लोग डायरेक्ट भी इसको निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपका सवाल नंबर चौबीस का सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा।
यहाँ पर आप लोग देखिएगा सवाल नंबर 25 आपके लिए है, एक समभुज त्रिभुज मतलब समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई छः सेमी है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए भुजा की लंबाई आपको देखिए छः सेमी है, तो इसका मतलब दोस्तों आपको देखिए भुजा, और भुजा आप कह लेंगे यहाँ पर ए, ठीक है, आपने ए आपको देखिए छः सेंटीमीटर, और आपको बतानी है इसका क्षेत्रफल। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है पता है आपको? देखिएगा समबाहु त्रिभुज के दोस्तों अगर हम क्षेत्रफल की बात करेंगे यहाँ पर तो इसका एरिया जो होता है ना, इसके लिए आपका सूत्र होता है अंडर रूट तीन बटे में चार गुणा में आपका होता है भुजा स्क्वायर। ये दोस्तों टोटल आपका होता है सूत्र। अब इस सूत्र से आप लोग इसका मान निकालेंगे, देखिएगा बराबर अंडर रूट तीन बटे चार गुणा भुजा स्क्वायर, मतलब क्या यहाँ पर करेंगे छः का कर देना आपको स्क्वायर, तो छः का स्क्वायर कर देंगे तो आपका ये वाला जो है बन जाएगा, देखिए कितना बनेगा अंडर रूट तीन बटे चार गुणा छः का स्क्वायर कितना छत्तीस। इतना कर लेने के बाद चार से काटेंगे, चार इक्कन चार, चार नम छत्तीस, कितना आपका आएगा नौ अंडर रूट तीन, कितना आपका आएगा यहाँ पर नौ अंडर रूट तीन और वर्ग सेमी। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आपका यहाँ पर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, नौ अंडर रूट तीन वर्ग सेमी। आगे चलते हैं हम लोग इसके बाद सवाल नंबर छब्बीस पर। आप लोग अपनी कॉपी पर नोट करते आए कि आपके कितने सवाल सही हो चुके हैं, कितने आपके सवाल गलत हो चुके हैं। यहाँ पर आप देखिएगा आपको इसको सरल करना है, तो आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, ब्रैकेट को सबसे पहले सॉल्व करेंगे, तो इस वाले को सॉल्व करेंगे और इस वाले को भी सॉल्व करेंगे। तो पहले वाले का आपका लास्ट आएगा पैंतीस, और देखिए सात पंचे पैंतीस, तो पाँच दूना आपका होगा दस। अगर आपको भिन्न आता है तो आप लगा लेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, सात तीन इक्कीस आपका यहाँ पर जाएगा। और भाग की बात करेंगे यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर आपका आएगा पैंतीस, फिर देखिए सात दूना चौदह और प्लस सात पंचे पाँच दस, ठीक है, इतना आपका हो जाएगा यहाँ पर। ये आपका हो जाएगा इकतीस बटा पैंतीस भाग लगा, ये आपका हो जाएगा चौंतीस बटा, गलत कर दिया, चौबीस बटा पैंतीस। कुल मिलाकर दोस्तों बात ये बनी कि इकतीस बटे पैंतीस आपका यहाँ पर भाग का गुणा पैंतीस बटे चौबीस आपका यहाँ पर। इतना हो जाने के बाद आप पैंतीस से पैंतीस काट देंगे, आपका बचेगा इकतीस बटा में आपका बचेगा चौबीस। ये दोस्तों आपका बिल्कुल राइट आंसर बनेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा, इकतीस बटा में आपका चौबीस। यहाँ पर आप देखिएगा सवाल नंबर आपके लिए आ चुका है सत्ताईस नंबर। पी ने एक वस्तु को सोलह सौ रुपये में खरीदा तथा दस परसेंट के लाभ पर बेच दिया। यदि इस वस्तु को अठारह सौ चालीस में बेचा होता तो लाभ परसेंटेज कितना बढ़ जाता। सवाल को आपने पढ़ लिया ना। अब देखिए यहाँ पर पी ने एक वस्तु को सोलह सौ में खरीदा। पी एक व्यक्ति है जिसने एक वस्तु खरीदी सोलह सौ रुपये में, ठीक है, और दस परसेंट लाभ पर बेच दिया, दस परसेंट लाभ पर बेच दिया।
यहाँ पर आपको निकालना है कि कितने बेचा। ये तो आपका सी पी हो गया, इसका एस पी कितना है पहले तो आप ये निकालिएगा, बताइएगा। इसको दस परसेंट के लाभ पर बेचा, तो आप क्या करेंगे, अगर आप लोग सोलह सौ का दस परसेंट निकाल लें, सोलह सौ का अगर आप लोग दस परसेंट निकाल लें ना, तो कितना आपका आएगा, दो जीरो से आपके दो जीरो कैंसिल होंगे और आपका होगा एक सौ साठ। तो इसका मतलब है कि इसने एक सौ साठ रुपये का लाभ लेकर बेचा है। तो आप सोलह सौ में क्या करेंगे, एक सौ साठ को जोड़ देंगे तो आपका कितना आएगा, आपका आएगा सत्रह सौ साठ। तो इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर यह हुआ है कि आपने सोलह सौ में कोई चीज़ खरीदी थी और इसको दस परसेंट लाभ पर बेचा, इसका मतलब इसको सत्रह सौ साठ में बेच दिया। इसके बाद क्या हुआ कि यदि इस वस्तु को अठारह सौ चालीस में बेचा होता, अगर इसको इतने में ना बेचा होता और इसको बेचा होता इसके जगह पर अठारह सौ चालीस में, अठारह सौ चालीस में बेचा होता, इसका एस पी ये होता, तो आपसे कहा गया तो लाभ परसेंट कितना बढ़ जाता। देखिए इतने रुपए की सोलह सौ रुपये की आपने कोई चीज़ ली, अब आप उसको बेच रहे हैं अठारह सौ में। अब आपसे ये पूछा कि कितना लाभ बढ़ गया यहाँ पर, तो अब आप पहले ये देखिए कि आपको लाभ कितना यहाँ पर हो रहा है, बताइए कितना यहाँ पर लाभ हो रहा है। तो यहाँ पर सोलह सौ से अठारह सौ चालीस मतलब दो सौ चालीस का हो रहा है आपको प्रॉफिट हो रहा है ना, दो सौ चालीस का दोस्तों आपको यहाँ पर क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। अब आपको ये निकालना है परसेंटेज में, तो अब आप लोग इसको परसेंट में चेंज करेंगे कितने का लाभ हो रहा है, ठीक है। तो लाभ परसेंट क्या होता है, सूत्र मैं यहाँ पर लगाता हूँ, ठीक है, आपको देखिए दिखा रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर लाभ परसेंट, लाभ, ठीक है, सूत्र में लिख के आपको दिखा दूँ, ठीक है, P upon C P into hundred ये होता है, ये होता है आपका सूत्र, ठीक है। तो इस सूत्र को आप नोट करिएगा, मैं यहाँ पर सूत्र नहीं लिखूंगा, इसको हटाऊंगा, ठीक है, और सवाल आपको लगा के दिखा रहा हूँ। तो आप क्या करेंगे, आप निकालेंगे लाभ परसेंट, तो प्रॉफिट परसेंट आप निकालेंगे, लिखेंगे लाभ, लाभ आपका है दो सौ चालीस का बटा में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य आपका है सोलह सौ का गुणा में कर देंगे सौ। इतना कर लेने के बाद आप लोग इसको काटे पीटेंगे, ठीक है, आपके दो जीरो से आपके दो जीरो कैंसिल होंगे, सोलह इक्कन सोलह, सोलह इक्कन सोलह बचा आठ, सोलह पंचे अस्सी, आपका आ गया पंद्रह परसेंट। देखिए अगर आप दो सौ चालीस में बेचेंगे तो मतलब कितने में, अगर आप इतने में अठारह चालीस में बेचेंगे तो आपको पंद्रह परसेंट का लाभ होगा, यहाँ से आपका निकल के आया। और वैसे आपको हो रहा है दस परसेंट का, और ऐसे होगा पंद्रह परसेंट का, तो कितना बढ़ा, पाँच परसेंट। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा। आगे देखें इसके बाद में हम लोग, तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे प्रश्न नंबर अट्ठाईस। यहाँ पर देखिए बिल्कुल सिंपल सवाल आपके लिए आ चुका है, सिर्फ आपको कैलकुलेशन करना है, गुणा करना है और आपको इसको हल कर देना है। तो इस सवाल को आप लोग स्वयं लगाएंगे, ठीक है, गुणा करेंगे स्वयं हल कर लेंगे इसको। यहाँ पर देखिए, ठीक है, ये सवाल अच्छा आपके लिए है, ठीक है, लगाइएगा फटाफट से। अब आप एक काम करिएगा, वीडियो को पॉज करिएगा और पहले खुद से अपने आप चेक करिएगा क्या आप इस सवाल को लगा सकते हैं। अगर लगा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं लगा सकते हैं तो आप लोग यहाँ पर देखिएगा, मैं आपको बताऊँगा। तो पहले आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा।
तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कि ये सवाल कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। बारह के प्रथम बीस गुणजों का औसत ज्ञात कीजिए। बीस गुणज हैं और बारह के प्रथम, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों क्या होता है, गुणज का मतलब होता है जैसे कि अगर मैं कहूँ तीन का गुणज, तो इसका मतलब तीन का जो आपका टेबल होता है ना, वही उसके तीन के गुणज होते हैं। यहाँ पर बारह के बीस गुणज, तो इसका मतलब बारह, फिर चौबीस, फिर बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, इस तरीके से आप जाएंगे और बीस बार जाएंगे तो बारह बीस मतलब कितना, दो सौ चालीस तक आपको जाना पड़ेगा। इतने का दोस्तों आप क्या निकालना पड़ेगा, इतने का आपको निकालना पड़ेगा औसत। इन सबको जोड़कर आपको इसमें बीस से भाग करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए सिंपल तरीका क्या रहने वाला है मैं आपको बताता हूँ। आप क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पर बारह लेंगे कॉमन, आपका अंदर क्या बचेगा, देखिए बारह इक्यावन बारह, बारह दूना चौबीस, ठीक है। इनके बीच में आप लगाइए प्लस का, क्योंकि औसत का मतलब होता है योग बटी संख्या, तो तीन छत्तीस, ठीक। इस तरीके से आपको ये पता है कि बीस गुणज हैं, बीस गुण मतलब क्या है, यहाँ तक आपको बीस तक जाएगा ये, ठीक है, ये आपका बीस तक चला गया यहाँ पर। ये तो आपका योग गया। पदों का योग बटे पदों की संख्या होता है, और संख्या कितनी, बीस गुणज हैं, तो बटे में कर देंगे बीस। तो इस तरीके से दोस्तों आपका ये जो आपका बना है ना, ये आप क्या बना है, आपका ये बना है एवरेज, ठीक है, ये बना आपका एवरेज, ठीक है। बात को समझिए आप लोग यहाँ पर। अब यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम आप सभी को आ रही होगी कि एक से बीस तक की संख्याओं का जोड़ कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए भी आपका तरीका होता है n into n plus one upon two, ये होता है आपका तरीका। जितनी संख्या है, हमने कहा बीस तक की संख्या है, तो आप एन की जगह रख देंगे बीस, तो देखिए बीस गुणा बीस एक इक्कीस बटा में कर देंगे दो, दो इक्कन दो, दो सात बीस, तो आपका आ गया दो सौ दस। कितना है, दो सौ दस आ गया ना आपका योग। तो देखिए यहाँ पर बराबर बारह गुणा इसका आपने योग निकाला, कितना आपका आ गया, आपका आ गया है दो सौ दस, तो आप कर देंगे दो सौ दस बटा में कर देंगे बीस। इतना कर लेने के बाद आप लोग क्या करेंगे, जीरो से आप जीरो कैंसिल करेंगे, दो से काटेंगे दो छंग बारह, इक्कीस छंगा कितना होगा एक सौ छब्बीस। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं कि आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर सवाल थोड़ा लॉन्ग हो रहा था, मतलब, मतलब कि आपको हो सकता है ना पता हो कि योग कैसे निकालें, तो ठीक है, अगर आपको ये सभी पता था तो आप लोग सवाल को बहुत आसान तरीके से यहाँ पर लगा सकते थे, आपको कोई भी समस्या भी नहीं हुई होगी अगर आपको पता था तो। चलिए ठीक है, इतना आप सवाल लगाने के बाद हम चलते हैं सवाल नंबर तेईस की तरफ। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे सवाल नंबर तेईस, इसमें आपसे कह रहा है कि दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक तीन और सत्ताईस सौ तीस है। यदि एक संख्या अठहत्तर है दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए एक संख्या सेवेंटी एट दूसरी बतानी है, इसके लिए आपका तरीका कौन सा लगेगा पहले तो आपको ये समझना है। तो चलिए मैं आपको बता दूँ तरीका क्या होता है। एक सूत्र होता है संख्याओं का गुणनफल, क्या होता है संख्याओं का गुणनफल, ये आपका होता है बराबर L C M into H C F. ये सिर्फ ये होता है, ठीक है, कि संख्याओं का गुणा करेगा बराबर लासा गुणा मासा, बिल्कुल इतना सा सूत्र होता है यहाँ पर। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको एक संख्या देखिए अठहत्तर, आपसे कहा गया है कि दूसरी बताइए। हम दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे अठहत्तर लिखेंगे, गुणा में करेंगे दूसरी मान लेंगे एक्स बराबर लासा गुणा मासा, एक चीज़ तीन है, एक है सत्ताईस सौ तीस, बस इतना सा आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। अब आपको सिर्फ इसको सॉल्व कर देना है।
तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, देखिए सॉल्व करेगा तीन से काटेगा, तीन एक तीन, तीन दूना छः, तीन चार अठारह, छब्बीस हो गया। अब आप लोग क्या करेंगे, तेरह से काटेंगे, तेरह दूना छब्बीस, तेरह से काटेगा तेरह एक दूना छब्बीस बचा एक, तेरह तेरह जीरो, और दो से काटेंगे आपका आएगा एक सौ पाँच। तो एक्स का मान दोस्तों आपका आ गया एक सौ पाँच, ठीक है। एक्स का मान आपका आ गया एक सौ पाँच। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। अगर आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आगे दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात करेंगे प्रश्न नंबर इकतीस के बारे में। तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे एक विशिष्ट कोड में हाइट को लिखते हैं के एल जी एच। इस कोड में के एन ओ टी को किस प्रकार लिखेंगे, देखिए आपको बताया गया है कि जो आपका हाइट है ना एच आई डी ई, इसको क्या लिखते हैं, इसको लिखते हैं के एल जी एच। तो पहले तो हम इसी को समझते हैं यहाँ पर क्या क्या इन्होंने, एच होता है आठ पर, आई होता है नौ पर, डी होता है चार पर, ई होता है पाँच पर। यहाँ पर देखिए होता है ग्यारह पर, एल होता है बारह पर, जी होता है सात पर और एच होता है आठ पर। अगर आप देखें यहाँ से अगर यहाँ पर आए तो क्या किया उन्होंने, यहाँ पर तीन जोड़ दिया है। यही तरीके दोस्तों आप आगे बढ़े तो यहाँ पर भी नौ तीन बारह होता है, यहाँ पर तीन जोड़ा है, यहाँ पर तीन जोड़ा, यहाँ पर तीन जोड़ा। यही काम आप सभी को करना है, ठीक है। आपको लिखना है K N O T, K N O T, आपको इसका नंबर लिखना है तो ग्यारह पे होता है, एन चौदह पे होता है, ओ पंद्रह पे होता है, टी होता है बीस पर। सभी में आपको तीन जोड़ना है तो कितना बनेगा, ग्यारह तीन कितना बनेगा, चौदह, चौदह तीन सत्रह, पंद्रह तीन अठारह, बीस तीन तेईस। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे तो चौदह होता है एन, सत्रह होता है क्या क्यू, अठारह होता है आर और तेईस होता है डब्ल्यू। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो बन रहा है ना, बन रहा है एन क्यू आर डब्ल्यू। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है, एन क्यू आर डब्ल्यू। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर सवाल नंबर इकतीस भी सॉल्व हो चुका है। तो आप लोग आगे देखेंगे यहाँ पर सवाल नंबर आपके लिए आ चुका है बत्तीस नंबर। एक कोड भाषा में जे ई टी को इतना लिखते हैं, एम ई टी को इतना लिखते हैं, तो सिक्स को क्या लिखेंगे। देखिए जे ई टी की बात की गई, जे ई टी, जे होता है आपका कितने पर, दस पे होता है, ई होता है पाँच पर, टी होता है बीस पर, सभी को जोड़ा हुआ पैंतीस, लेकिन कितना है, लेकिन है तैंतीस, तो इसका मतलब अभी रुक जाइए आगे देखिएगा। एम ई टी, हम यहाँ पर इसको जोड़ते हैं M E T, M E T, M है तेरह पर, ई है पाँच पर, टी है बीस पर, कितना हुआ आठ अड़तीस, ये कितना है छत्तीस। अब समझ गया यहाँ पर क्या किया गया। देखिए अगर मैं यहाँ से दो कम कर दें तो यहाँ पर आपको जाए तैंतीस, और अगर आप लोग यहाँ से भी दो कम कर दें तो आपके यहाँ पर जाएंगे छत्तीस, और यहाँ पर भी आपका छत्तीस है, यहाँ पर आपका तैंतीस है। तो यहाँ पर इसका मतलब है बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, कहीं से भी दोस्तों आपको कोई यहाँ पर समस्या नहीं हुई होगी, ठीक है। आपको निकालना है सिक्स के लिए, आप यहाँ पर लिख लेंगे सिक्स, क्या लिखेंगे एस आई एक्स, एस होता है उन्नीस पर, आई होता है नौ पर, एक्स होता है चौबीस पर, आप जोड़ेंगे, ठीक है, नौ नौ अठारह, चार बाईस का दो हासिल लगा दो, दो दो चार एक पाँच, कितना बावन हुआ, आप दो कम कर देंगे, आपका बचे कितना दोस्तों, यहाँ बचेगा आपका पचास। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर दोस्तों सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है, कितना बनेगा पचास, क्योंकि प्रत्येक बार में आपने दो कम किया है तो आप लोग यहाँ से भी दो कम कर देंगे।
आगे दोस्तों इसके बाद हम देखेंगे सवाल नंबर तैंतीस आ गया, ठीक है। सवाल थोड़ा बड़ा है तो पहले तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर पहले आप लोग प्रश्न को पढ़िएगा और फिर हम लोग यहाँ पर सवाल को लगाएंगे। सवाल कह रहा है कि नीचे दिए गए प्रश्न में कुछ कथन है और उसके बाद कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं। हालांकि उसमें सामान्य ज्ञान ज्ञात तथ्यों से भिन्नता हो सकती है। सभी निष्कर्ष पढ़ें और फिर निर्धारित करें कि दिए गए कौन से निष्कर्ष दिए गए कथनों के अनुसार युक्ति संगत हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखें कथन आपको रखे हैं और यहाँ पर आपको निष्कर्ष दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। तो आप लोग सबसे पहले एक काम करिएगा, कथन को पढ़िएगा। पहला कथन आपका है कुछ पेंसिल कलम है, तो इस तरीके से बनेगा, कुछ पेंसिल कलम है। ये मैंने कह लिया पेंसिल है ये, ठीक है, और ये क्या है, ये है कलम। और सवाल आगे कह रहा है कुछ कलम लाल हैं, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, कुछ कलम कैसे होंगे, कुछ कलम हो जाएंगे लाल। अब आपको देखना है इसके देखिए निष्कर्ष देखिएगा। निष्कर्ष नंबर एक को पढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पर कह रहा है कुछ पेंसिल लाल है। यहाँ पर आप देखिएगा क्या आपको दिख रहा है कुछ पेंसिल लाल हैं? जी हाँ, नहीं दिख रहा है, तो पहला गलत हो गया। दूसरा है कुछ लाल कलम है, कुछ लाल क्या है, ये देखिए यहाँ पर ये कुछ लाल कलम में आ रहे हैं आपके, तो ये बन सकता है। तो यहाँ पर क्या दोस्तों हुआ कि आपका सेकंड वाला सही है, पहला गलत है। तो सेकंड वाला सही का मतलब दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वाला बनेगा। तो ये कथन निष्कर्ष होता है। आप लोग अगर आप लोगों ने कथन निष्कर्ष नहीं पढ़ा है तो आप लोग चैप्टर को पढ़ लीजिएगा, ठीक है, और फिर आप लोग यहाँ पर इसको देखिएगा तो आपके बिल्कुल सब समझ में आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पर प्रश्न नंबर चौंतीस के बारे में। तो देखिएगा आप लोग यहाँ पर अमित को याद है कि उसकी परीक्षा 11 सितंबर के बाद है और उसके मित्र को याद है कि अमित की परीक्षा 14 सितंबर से पूर्व है। अमित की परीक्षा सितंबर की कौन सी तिथि को है? जैसे कि आपका सितंबर का महीना चल रहा है, अमित को याद है कि उसकी परीक्षा 11 सितंबर के बाद है, कि अमित को पता है कि 11 के बाद परीक्षा है, ठीक है, 11 के बाद परीक्षा है, पेपर उसका है, ठीक है। और उसके मित्र को पता है कि अमित की परीक्षा 14 सितंबर से पहले है, उसके मित्र को पता है 14 से पहले है। देखिए 11 के बाद का मतलब इधर बढ़ेंगे, 14 से पहले का मतलब इधर बढ़ेंगे, तो इसके बीच में क्या आ रहा है 12 और 13, 12 भी है 13 भी है। ये नहीं कन्फर्म हो रहा है कि 12 को है या 13 को है, तो इसका मतलब 12 या 13 को होगा, तो आपका डी वाला बनेगा यहाँ पर, ठीक है, 12 या 13। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर ये सवाल भी सॉल्व हो जाएगा। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं प्रश्न नंबर 35 को। देखिएगा 35 नंबर सवाल लिखा हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों को चुनिए। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर आपको देखना है और फिर आपको यहाँ पर हिसाब लगाना है इसका कौन सा बन सकता है। तो देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है एम ए एन और मैन के लिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है एन सी क्यू। इसी प्रकार से टी ए पी के लिए आपको बताना है, तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग।
जो आपका एम ए एन, इसके लिए लिखा हुआ है एन सी क्यू। तो ये कैसे आया है, पहले तो हमें समझना है कि ये कैसे आएगा। तो पहले तो एक काम करते हैं हम लोग, इस करते हैं काउंटिंग। एम होता है तेरह पर, एन होता है वो एक, ए होता है एक पर, एन होता है चौदह पर, एन होता है चौदह पर, सी होता है तीन पर, क्यू होता है सत्रह पर। अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो आप समझेंगे, देखिए तेरह से आप आए चौदह पर तो इसमें एक जोड़ा, एक से आए आप लोग तीन पर तो इसमें आपने दो जोड़ा है, और चौदह से आए सत्रह पर इसमें आपने तीन जोड़ा है। आपको यहाँ पर दिख रहा है पहले आपने एक जोड़ा, फिर दो, फिर तीन। तो यहाँ पर आप देखिए टी ए पी लिखा हुआ है, आप लिखेंगे T A P, T A P, T होता है बीस पर, ए होता है एक पर, पी होता है सोलह पर। अब आप इसमें क्या, इसमें जोड़ेंगे आप लोग एक, इसमें दो और आगे कितने, आगे तीन। देखिए बीस एक इक्कीस, एक दो तीन और सोलह तीन उन्नीस। तो अब आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपका आ गया है इक्कीस आ गया है, तीन आ गया है, उन्नीस आ गया है। इक्कीस क्या होता है यू, तीन क्या होता है सी और उन्नीस होता है एस। तो you C S आपको जहाँ कहीं भी दिखे वही आपका बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा। आगे देखिए इसके बाद यहाँ पर आपके लिए प्रश्न आ चुका है छत्तीस नंबर। प्रश्न लिखा हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द चुनिए। दाब पास्कल, तो आगे आपको बताना है यहाँ पर क्या होगा। तो आप देखेंगे जब दाब का मात्रक क्या होता है, पास्कल, अगर आपको पता हो तो ठीक है। दाब का मात्रक पास्कल, तो दूरी का मात्रक, ठीक है। देखिए एक तो यंत्र भी होता है दाब को मापने के लिए पास्कल, ठीक है, और मात्रक पास्कल होता है। आगे देखिए दूरी के लिए समय गलत हुआ, समय के लिए मीटर किलोमीटर है, दूरी हो गई, ये भी गलत हो गया। दूरी के लिए किलोमीटर और आगे समय के लिए गति, ये भी गलत हुआ। तो दूरी के लिए किलोमीटर, ठीक है, दूरी के लिए किलोमीटर की दोस्तों यहाँ बात की जाएगी तो आपका यहाँ पर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन जाएगा। आगे दोस्तों आप देखेंगे प्रश्न नंबर सैंतीस को यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। आपको बताना है विषम कौन सा है, तरल, लकड़ी, कोयला या रबर। तो यहाँ पर आपका जो विषम होगा ना वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए वाला, तरल, क्योंकि ये तरल द्रव द्रवित है, ठीक है। लकड़ी ठोस होती है, रबर ठोस, कोयला ठोस, तो इसलिए आपका यहाँ पर तरल वाला बन जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे हम लोग प्रश्न नंबर अड़तीस के बारे में। यहाँ पर आपको बताना है विषम कौन सा है। अब यहाँ पर भी आप लोग देखिएगा, ठीक है, और बताएगा यहाँ पर कि आपका विषम जो है यहाँ पर ये कौन सा बन जाएगा विषम। पहले को देखेंगे दो सौ छप्पन क्या होता है, सोलह का वर्ग होता है छप्पन।
पाँच सौ छिहत्तर आपका होता है चौबीस का वर्ग, छः छप्पन छः छिहत्तर आपका होता है छब्बीस का वर्ग, और छः सौ छब्बीस की बात करेंगे तो ये किसी का वर्ग नहीं होता है। और अगर वर्ग नहीं होता है तो इसका मतलब यहाँ पर आपका सी वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। आगे देखिए आप लोग इसके बाद सवाल नंबर उनतालीस, यहाँ पर दोस्तों आपको समझना है, बताना है कि निम्नलिखित में से दिए गए प्रश्न में विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्या निकालना है, आपको यहाँ पर निकालना है लुप्त कौन सा है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि हमारा लुप्त कौन सा बनेगा। ठीक है, तो देखिए आप लोग यहाँ पर पहला है चार, फिर सात, फिर तेरह, फिर बाईस, उनचास। ठीक है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर दे रखा है। आप यहाँ पर लिखेंगे चार, सात, तेरह, बाईस, डैश उन्नीस। सबको लिखने के बाद आप चार सात, चार तीन सात होता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे सात और छः होता है तेरह, तेरह और नौ होता है बाईस। तो नौ में आगे आप क्या जोड़ेंगे, यहाँ पर उनचास, ठीक है। तो नौ में आगे आप क्या करेंगे, अब आपको ये समझना है, ठीक है। देखिए तीन, तीन का गैप यहाँ पर हो रहा है, फिर छः, फिर तीन नौ, फिर नौ और तीन कितना हुआ, ये बारह यहाँ पर आएगा। और आप बारह जोड़ेंगे ना तो आपका आएगा चार और तीन चौंतीस। तो चौंतीस यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी वाला बन जाएगा, ठीक है। कितना आपका बनेगा, चौंतीस। यहाँ पर आप देखेंगे तो फटाफट से आप लोग यहाँ पर देखिएगा, वीडियो को रोकिएगा और पहले खुद से एक बार चेक करिएगा कि प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आएगा। एक बार आपके लिए मौका है, फटाफट सोचिएगा, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर आपको देखना है दो पाँच तीन बीस, इस तरीके से आपको सबका लिखा हुआ है, आपको बताना है जैसे यहाँ पर बीस कैसे आया है, अठारह कैसे आया, उसी प्रकार से आपका यहाँ पर भी आएगा। तो आपको यही देखना है कि ये आपका जो बीस है वो आया कैसे है, ठीक है। मैंने यहाँ पर है कि बीस कैसे आया, तो इसके लिए आप एक काम करेंगे, अगर आप सभी को जोड़ें इनको तो पाँच और दो सात और तीन दस, कितना आपका बना, दस बना ना, और दस में दो से गुणा कर दें तो आपका बीस हो जाएगा, बिल्कुल सही है। इसी प्रकार से आप इन सभी को जोड़ें यहाँ पर, तो तीन और दो पाँच चार नौ, और अगर नौ में आप दो से गुणा करेंगे अठारह आपका आ जाएगा, बिल्कुल सही है। आगे भी आप इसे जोड़ दीजिए, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह में दो से गुणा करेंगे कितना आपका आएगा, तीस, तो तीस आपका बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, और कितना बन जाएगा तो आपका बन जाएगा बिल्कुल तीस, ठीक है, तीस आपका यहाँ पर बन जाएगा। आगे दोस्तों यहाँ पर आप आप देखिएगा, यहाँ पर आपके लिए जीके के प्रश्न यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। तो इकतालीस नंबर से आपको पचास नंबर तक जीके के मिलेंगे। तो देखिएगा पहला प्रश्न आपके लिए है, जी फिफ्टीन से अभिप्राय क्या है। मतलब यहाँ पर क्या पूछा गया है कि जो आपका जी फिफ्टीन है ना वो क्या है। तो आप देखिएगा चार ऑप्शन आपके लिए हैं, फटाफट से आप लोग पढ़िएगा और बताइएगा इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा। जो आपका जी फिफ्टीन है ये क्या है, विश्व के विकासशील देशों का एक संगठन, ठीक है, विश्व के विकासशील देशों का एक संगठन है जी फिफ्टीन। बात को आप एक एक प्रश्न को आप लोग जीके के याद करिएगा, ठीक है। अगर आपको कोई सा पता ना हो प्रश्न तो आप लोग उसको फटाफट से याद कर लीजिएगा, ठीक है। स्क्रीन शॉट लेते जाइएगा और बाद में आप लोग एक बार और देख लेना ताकि आपको बिल्कुल कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है।
अगला आपका यहाँ पर प्रश्न लिखा हुआ है कि शब्द संक्षेप यूएनडीपी आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। शब्द संक्षेप UNDP United Nations Development Programme कहाँ पर है? डी वाले में, ठीक है। तो डी वाला आपका बनेगा यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है कि चोल अभिलेखों में उल्लेखित भूमि की विभिन्न कोटियों के अनुसार किसको किसी विद्यालय के रख रखाव की भूमि कहा जाता है? किसको किसी विद्यालय के रख रखाव की भूमि कहते हैं? तो यहाँ पर आप बताइएगा कौन सा है इसका करेक्ट आंसर, सी वाला बनेगा, ठीक है। शाला भोग को, ठीक है, शाला भोग को किसी विश्वविद्यालय के रख रखाव की भूमि कहते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल अच्छा प्रश्न आपके लिए यहाँ पर है, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के दोस्तों यहाँ पर बात की कौन करता है नियुक्ति, तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है, राष्ट्रपति। आगे दोस्तों अब इसके बाद देखेंगे, यहाँ पर देखिएगा राजकुमार सलीम आगे चलकर सम्राट क्या कहलाया? मतलब ऐसा कौन सा मुगल बादशाह रहा है जिसका बचपन का नाम सलीम था? आप सभी को पता होगा ये तो। सलीम किसका नाम था? जहांगीर के बचपन का नाम सलीम था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बनेगा, ठीक है, जहांगीर। यहाँ पर आप देखेंगे छियालीस नंबर लिखा है पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने से की क्रिया क्या होती है? मतलब कि जो पृथ्वी की सतह होती है ना, वहाँ पर जो शैल टूटते हैं तो इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं अपक्षय, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर कौन सा बनेगा? बी वाला बन जाएगा, अपक्षय। आगे आप दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपका क्या बनेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक दो इस तरीके से आपको दो ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं और यहाँ पर आपको तीसरा है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा कि इनमें से कौन सा आपका राइट आंसर बनेगा, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ पर देखिएगा, तो सही कौन सा है आपको ये बताना, सही कौन सा नहीं है, कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, पहला आपका लिखा है कि ओपन आंद्रे आगासी की आत्मकथा है। ओपन जो है वो आंद्रे आगासी अगासी की आत्मकथा है, बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरा आपका है India 2020 a vision for the new millennium के लेखक एपीजे अब्दुल कलाम हैं, ये भी सही है। अगर आपको नहीं पता तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको याद कर लेना आप लोग, ठीक है, दोनों सही हैं। और तीसरा आपका दोस्तों क्या यहाँ पर है, a foreign policy for India के लेखक ए के एल के आडवाणी है, ये दोस्तों नहीं होगा, ठीक है। ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, ये आपका दोस्तों गलत हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इसका सही कौन सा होगा ये भी सुन लीजिएगा, a foreign policy for India इसके सही लेखक कौन है, ठीक है, इंद्र कुमार, ठीक है, इंद्र कुमार।
गुजराल। क्या नाम इसका है? इंद्र कुमार गुजराल इसके सही लेखक हैं। तो आपका पहला दूसरा सही है, तीसरा आपका गलत है। आपको बताना था इनमें क्या कि कौन सा सही नहीं है, तो तीसरा वाला सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बनेगा। ठीक है दोस्तों, कितना बनेगा आपका? तीन वाला। अगला देखिए आपके एग्जाम में राजधानी से प्रश्न आता है कि एम्स्टर्डम की राजधानी क्या है? यूनाइटेड अरब अमीरात, नीदरलैंड, दक्षिण कोरिया या इटली। तो यहाँ पर आपका क्या बनेगा? नीदरलैंड। ठीक है, एम्स्टर्डम नीदरलैंड। और दोस्तों अगर बात करें हम लोग यहाँ पर यूनाइटेड अरब अमीरात क्या होगी? अबू धाबी। क्या होगी? अबू धाबी इसकी हो जाएगी। ठीक है, क्या हो जाएगी? Abu Dhabi. और दक्षिण कोरिया क्या होगी? सियोल, सियोल। ठीक है, ये दक्षिण कोरिया होगी सियोल। और इटली की क्या होगी? रोम। तो मैंने आपको ये भी बता दिया, ठीक है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। आगे देखिए यूक्रेन की मुद्रा क्या है? यूक्रेन की मुद्रा क्या है? पाउंड, लीरा, दिनार या हिरविनिया। तो इसका क्या होगा? इसका होगा आपका हिरविनिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी वाला बनेगा, हिरविनिया यूक्रेन की मुद्रा है। और लास्ट प्रश्न आपके लिए यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, ये कह रहा है कि कथनों पर विचार कीजिए। पहला आपका है कि भूमध्य रेखा की तुलना में ध्रुवों पर वायुमंडलीय दाब अधिक है। पहला क्या आपका है कि भूमध्य रेखा पर की तुलना में ध्रुवों पर दाब अधिक है। और दूसरा है ध्रुवों की तुलना में भूमध्य रेखा पर वार्षिक तापमान परिसर अधिक होता है। तो पहला क्या था कि ध्रुवों पर वायुमंडलीय दाब अधिक है, बिल्कुल सही है। दूसरा है ध्रुवों की तुलना में भूमध्य रेखा पर वार्षिक तापमान परिसर अधिक होता है, मतलब तापमान ज़्यादा होता है ना भूमध्य रेखा पर, ये भी सही है। तो एक और दो दोनों यहाँ पर सही होंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपके यहाँ पर टोटल जो है तीस में दोस्तों इसके बाद आपको आंसर की मिलेगी। ठीक है, और आपको दोस्तों इसकी जो पीडीएफ है ना वो आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर, तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा, आपको मिल जाएगा। ठीक है, आप लिखेंगे एट द रेट और आप बिना स्पेस के लिख दें एयरफोर्स एग्ज़ाम, ठीक है, पेपर, बिना स्पेस के लिख देंगे आपको मिल जाएगा। तो आप लोग अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चैनल पर नए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।